हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल babli pandey kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही लाजवाब चटनी की रेसिपी लेके आई हूँ जो इतना टेस्टी है कि आप इसका टेक्सचर देख के ही इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं, जिसे मैंने बनाया है पके हुए पाइनएप्पल से। आजकल पाइनएप्पल का सीज़न है, मार्केट में बहुत ही अच्छे पाइनएप्पल मिल रहे हैं और इतनी टेस्टी चटनी बनती है कि अगर आप एक बार इसे बना के खा लेंगे तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे और कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है और इसे आप लंबे टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो आइए पाइनएप्पल की इस यूनिक चटनी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और bell icon भी दबाएं, जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो pineapple chutney बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो पके हुए पाइनएप्पल लिए हैं, एकदम बड़े साइज का जो आता है और अच्छा पका होना चाहिए, लेकिन बहुत गला हुआ नहीं होना चाहिए, नहीं तो इसे काटने और छीलने में बहुत ही दिक्कत आता है। तो सबसे पहले पाइनएप्पल को मैंने धो लिया है और इसे अब कट करना है। तो कट करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप कोई अच्छा सा नाइफ़ लें जो कि तेज़ हो, अच्छा का-, काटता हो। तो इस तरह से ऊपर साइड्स को कट कर लेंगे और ऐसे ऊपर चॉपिंग बोर्ड पे रख के इसके छिलके को काट के हटाते जाएंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि नाइफ़ अच्छा लेना है। मेरा नाइफ़ पुराना है लेकिन इससे अच्छा कटता है, इसीलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस तरीके से छिलके को छील लेंगे, बहुत इजी है, जल्दी से हो जाता है। और इसके बाद बहुत ही ज़रूरी है, ये ऊपर जो इसका स्पॉट दिख रहा है इसे, आ, पाइनएप्पल का आँख भी कहते हैं, तो इसे हमें निकालना है। किसी भी रेसिपी में आप इसे मत डालिएगा, नहीं तो ये गले में फंसता है। तो इसके लिए एक नोक वाला नुकीला चाकू मैंने लिया है और इस तरीके से आसानी से निकालते जाइएगा। देखिए, नोक वाला चाकू लेंगे तो बहुत ईजिली ये निकल जाता है। वैसे पाइनएप्पल की कोई भी रेसिपी बनाने में सबसे बड़ा काम जो होता है उसको छीलना और कट करना, और सबसे बोरिंग काम होता है। तो अगर आपके पास घर में कोई और है तो उसका हेल्प ले लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत बोरिंग काम होता है फ्रेंड्स। इसके बाद सारा प्रोसेस बहुत ही ईजी है। तो इसे अब बीच से हम ऐसे कट करके चार हिस्सों में काट लेंगे और जो बीच वाला ये थोड़ा सा हार्ड होता है तो इसे हम काट के अलग कर देंगे। तो देखिए, सारे को हम ऐसे अलग कर लेंगे, क्योंकि ये वाला जो थोड़ा हार्ड होता है तो अच्छा नहीं लगता है चटनी में। और इसके बाद ऐसा मैंने एक ग्रेटर लिया है, क्योंकि ये चटनी हम ग्रेट करके बनाने वाले हैं। तो पाइनएप्पल को ग्रेट कर लेंगे। ज़्यादा पका हुआ, अ, ये पाइनएप्पल मैंने लिया है, इसलिए जो ऊपर थोड़ा-थोड़ा बड़ा-बड़ा टुकड़ा रह जाएगा, लेकिन मैं बाद में बताऊंगी उसका क्या करना है।
यहाँ पे दोनों पाइनएप्पल को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है और देखिए इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आया है, एकदम लच्छेदार। लेकिन ग्रेट करते समय जो बड़े टुकड़े रह जाते हैं या फिर इसमें भी आप चेक कर लें तो इस तरह से मैंने निकाले हैं कुछ बड़े टुकड़े इस तरह से। तो ये चटनी में हम नहीं डालेंगे, नहीं तो बहुत रेसेदार सा लगेगा। तो इसको हम क्या करेंगे कि इसे एक मिक्सी जार में डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। कुछ नहीं डालना है इसमें, पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है, सिर्फ ऐसे ही ढक्कन बंद करें और इसे अच्छे से पीस लें। तो देखिए जो बड़े टुकड़े रह गए थे उसको मैंने पीस लिया है और अच्छा सा पेस्ट बन गया है। तो इस तरीके से हम चटनी में ऐड करेंगे और चटनी का टेक्सचर भी इससे अच्छा आएगा। चटनी बनाने के लिए एक हैवी बॉटम का पैन रखेंगे और फ्लेम अभी भी मैंने ऑफ रखा है। तो जो हमने पल्प बना के रखा था, जो ग्रेट किया था पाइनएप्पल, वो माप के डालेंगे। तो यहाँ पे मैं कप का इस्तेमाल कर रही हूँ, ये मेजरिंग कप है, लेकिन आप कोई घर की कटोरी भी ले सकते हैं। तो इससे माप के डालने से इसमें चीनी ऐड करने के लिए बहुत ही सुविधा होगा। तो देखिए टोटल ढाई कप मैंने ये पल्प लिया है और जो मैंने मिक्सी में डाल के ग्राइंड किया था वो भी इसी में मिक्स कर दिया है। और आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा जूस है, तो कोई भी अलग से मैंने इसमें पानी वगैरह नहीं ऐड किया है, ये पूरा पाइनएप्पल का ही जूस है। और अभी यहाँ पे मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है और इसे हम ऐसे थोड़ा चलाएंगे और साथ ही साथ इसमें हम चीनी भी ऐड करेंगे। तो उसी मेज़रिंग कप से चीनी भी डालेंगे। तो यहाँ पे ढाई कप मैंने पाइनएप्पल का पल्प लिया है, तो इसमें उससे आधा हम चीनी डालेंगे। एक कप डाला मैंने, उसके बाद वन फोर्थ कप डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डालना है। मैंने पका हुआ पाइनएप्पल लिया था जो कि मीठा है, तो इसमें एक कप और वन फोर्थ कप चीनी पड़ेगा। और अगर आपका पाइनएप्पल थोड़ा सा खट्टा हो तो आप इसमें डेढ़ कप डालिएगा। तो इस चीज़ का आपको पूरा ध्यान रखना है, अगर थोड़ा भी खट्टा है तो डेढ़ कप ही डालिएगा। और इसे हम लो टू मीडियम पे पकने देंगे। जैसे जैसे पकेगा इसमें टेक्सचर आएगा। तो अभी टोटल पाँच मिनट हो चुके हैं और पाँच मिनट पकने के बाद आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा साइन आना शुरू हो गया है। और इसको चलाते रहना है बीच बीच में, पूरा छोड़ना नहीं है। और लगभग इसे पूरा बनने में 20 से 30 मिनट का टाइम लग जाएगा। और पाइनएप्पल में पैक्टिन पाया जाता है, उसकी वजह से इसका टेक्सचर जो है थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट सा जेली जैसा होता है। तो देख सकते हैं ये जैसे जैसे पक रहा है ये अपने आप ट्रांसपेरेंट सा हो रहा है और अभी इसमें थोड़ा थिकनेस भी आने लगा है। टोटल अभी 15 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कलर तो अच्छा दिख रहा है फ्रेंड्स, लेकिन अभी भी ये पतला है, तो इसे थोड़ी देर के लिए और पकाना है हमें। इसे पकते हुए 20 मिनट्स हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून नमक, जो कि टेस्ट को बैलेंस करेगा, बहुत ज़्यादा चटनी मीठा मीठा सा नहीं लगेगा। और साथ ही साथ हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, जिससे अच्छा सा कलर आएगा और हल्का सा तीखापन भी आएगा।
अगर आपको पसंद हो थोड़ा सा स्पाइसी खाना तो वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके अलावा कोई भी मसाला इस चटनी में नहीं डालना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा स्पाइसी सा हो जाएगा और इसका जो पाइनएप्पल का फ्लेवर होता है वो थोड़ा सा दब जाएगा। तो इसमें सिर्फ हम नमक और लाल मिर्च डाल के ही बनाएंगे, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा लगेगा इसका। और आप देख सकते हैं बिना कलर डाले, बिना हल्दी के बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है, एकदम ओरिजिनल जो नेचुरल कलर कहते हैं वो। फ्रेंड्स, यहाँ पे 30 मिनट्स हो चुके हैं और अब देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आया है, ये देखिए।
तो फ्रेंड्स, एक ही बार ज़्यादा देर पकाने के बाद चटनी हार्ड हो सकती है, तो आप एक दिन बना लें, 30 मिनट्स तक पका लें, उसके बाद उसे एक दिन के लिए पूरा ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब ठंडा हो जाए तो उसका टेक्सचर चेक करके 5 से 10 मिनट जितना भी ज़रूरत हो पका लें। उसके बाद आप उसे आराम से रख सकते हैं, फिर वो चटनी खराब भी नहीं होगी और हार्ड भी नहीं होगी।
तो इसे ठंडा होने के लिए पूरे 24 घंटे के लिए हम रख देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, पूरे 24 घंटे के बाद चटनी ठंडी हो चुकी है और इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखा आपने, साइड से थोड़ा सा ये जूस की तरह रिलीज हो गया है। तो ये pineapple chutney है फ्रेंड्स, ठंडा होने के बाद थोड़ा सा ये अपना जूस रिलीज करता है। तो अगर उतना ही पका के आप रख देंगे तो चटनी जल्दी ख़राब हो सकती है और एक ही दिन ज़्यादा पका देंगे तो चटनी हार्ड हो सकती है। चटनी को मैंने फ्लेम पे रखा है और फ्लेम लो टू मीडियम है। इसे पहले गर्म होने देंगे, उसके बाद घड़ी देख के हम पाँच से सात मिनट के लिए इसे पकाएंगे। तो अभी देखिए थोड़ा इसमें उबाल आना शुरू हो गया है, इसे चलाते रहेंगे और घड़ी देख के ही पकाना है, नहीं तो ज़्यादा देर पकाएंगे तो ठंडी होने के बाद चटनी जो है हार्ड हो जाएगी। इसे पकते हुए टोटल सात मिनट हो चुके हैं और बीच-बीच में मैंने चलाया भी है इसे कि नीचे से लगे ना, इस चीज़ का ध्यान रखना है, फ्लेम भी कम होना चाहिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, जब मैं इसे चला रही हूँ तो बीच से देखिए पैन को छोड़ रहा है और बिल्कुल भी लिक्विड नहीं है इसमें, तो एकदम ये परफेक्ट टेक्सचर है। और फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया। और ये देखिए फ्रेंड्स, दिख रहा है ना बहुत ही लाजवाब चटनी, इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आया है। और अगर इसमें आप नमक और लाल मिर्च पाउडर नहीं डालते हैं तो jam के रूप में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं चटनी बना रही थी इसलिए मैंने इसमें डाला है टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। इसे आप रोटी पराठे के साथ या फिर ब्रेड के साथ बच्चों को देंगे, बहुत अच्छा लगेगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, ठंडा होने के बाद इसका टेक्सचर देखिए और भी ज़्यादा ये थिक हो गया है और भी ज़्यादा ट्रांसपेरेंट सा दिख रहा है। बहुत ही मज़ेदार चटनी बनके तैयार है। तो ये जब पूरी तरह से ठंडा हो जाता है, एयर टाइट डब्बे में रख के पूरे साल के लिए स्टोर कर सकते हैं। लेकिन आप इसे नमी वाले जगह से दूर रखिएगा, गीले चम्मच से दूर रखिएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस चटनी को ज़रूर बनाइए। कोई भी कंफ्यूजन हो तो मुझे कमेंट करके पूछिएगा। फिर से मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।